Morning students, today we will discuss about French Revolution. Mainly जो कॉज कॉजेज थे, जो रीजन थे फ्रेंच रेवोल्यूशन के, वो सबसे पहला जो रीजन था वो था फ्रेंच सोसाइटी। हम फ्रेंच सोसाइटी को समझने का प्रयास करते हैं। उस समय रेवोल्यूशन के समय जो फ्रेंच सोसाइटी थी वो थ्री स्टेट में डिवाइडेड थी। First state clergy, clergy means church हुआ, आपके जो पूजा करने वाले लोग हैं, पादरी वगैरह, नोबेलिटी, नोबेलिटी जो राज परिवार के लोग हैं, और थर्ड स्टेट जो आम जनता थी। जो फर्स्ट टू स्टेट थे कैलर्जी और नोबेलिटी, उन्हें वे प्रिविलेज्ड थे और उन्हें कोई भी टैक्स पे नहीं करना पड़ता था। जबकि जो फ्रांस के जितने भी रिसोर्सेज थे, नब्बे प्रतिशत रिसोर्सेज पर उनका अधिकार था और वो टैक्स फ्री थे। उनकी जनसंख्या, उनकी जो पॉपुलेशन थी उस समय वो केवल टेन परसेंट थी और नाइन्टी परसेंट जो पॉपुलेशन थी उनके पास जो फ्रेंच के रिसोर्सेज थे, लैंड और जितने भी अर्निंग रिसोर्सेज थे वो केवल दस परसेंट, दस, दस परसेंट थे, टेन परसेंट। ओके स्टूडेंट्स, और जितने भी टैक्स थे वो सारे थर्ड स्टेट के लोगों को पे करने पड़ते थे। उसमें थर्ड स्टेट में मैं आपको बताना चाहूँगा, थर्ड स्टेट में आपके पीसेंट्स, आपके व्यापारी, आ, आपके जो है टीचर्स, ये सब जो है मजदूर वर्ग, ये सब जो है थर्ड स्टेट में आते थे। ओके स्टूडेंट्स, तो जो ये सोशल डिस्पैरिटी थी, सबसे जो मुख्य जो रीजन था, सबसे जो मेन रीजन था फ्रेंच की रेवोल्यूशन का, वो क्या था? ये social disparity. Okay students, second, उस समय जिस समय लुई सिक्सटीन फ्रांस का राजा बना, उस समय फ्रांस का खजाना बिल्कुल खाली था और फ्रांस के ऊपर लगभग तीन बिलियन लिवरे, लिवरे, लिवरे क्या होता है? लिवरे उस समय की फ्रांस की करेंसी थी। जैसे हमारी करेंसी रुपया है तो लिवरे वहाँ की करेंसी थी। तीन बिलियन लिवरे यानी कि थ्री बिलियन लिवरे जो है डेब्ट था, यानी कि कर्ज था फ्रांस के ऊपर। अब वो कर्ज भी चुकाना था और अपना राज दरबार जो कोर्ट वगैरह है, ये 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 चलाने थे, यूनिवर्सिटी चलानी थी, उसके लिए पैसा कहाँ से आए? पैसा कहाँ से आना था? पैसा टैक्स से आना था। और टैक्स कौन भरता था? थर्ड स्टेट के लोग। ओके स्टूडेंट्स, तो ये सब अपने जो है खर्चा चलाने के लिए, ये सब कर्ज चुकाने के लिए राजा ने, लुइस सिक्सटीन ने क्या किया? टैक्स बढ़ाने का फैसला लिया। और इसका बर्डन किसके ऊपर पड़ा? सीधा सीधा थर्ड स्टेट के लोगों के ऊपर पड़ा। ये भी एक मुख्य कारण रहा फ्रांस की क्रांति का। उसके बाद एटीन सेंचुरी में फ्रांस में एक नया वर्ग इमर्ज हुआ, जिसे बोलते थे मध्य वर्ग, मिडिल। मध्य वर्ग में कौन आते थे? मध्य वर्ग में आते थे आपके जो टीचर्स हुए, जो व्यापारी हुए, जो थर्ड स्टेट के धनी लोग थे। इन, ये जो प्रिविलेज थे, इनका विश्वास था कि सो, सोसाइटी में जो मेरिट हो, जो पैलेस हो सोसाइटी में, वो मेरिट के आधार पर हो और प्रिविलेज्ड का कोई भी स्थान ये नहीं चाहते थे। इनके ऊपर जो फिलोसफर थे जैसे John Locke, John Jacob Rousseau, Montesquieu, इनका जो है बहुत गहरा असर पड़ा और ये भी एक कारण रहा, यानी कि जो है मध्य वर्ग, जो मिडिल वर्ग है, उसके इमर्ज होने का भी हम कारण मान सकते हैं फ्रेंच रेवोल्यूशन में, फ्रेंच रेवोल्यूशन का। Understand students? Okay.